हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज हम वीडियो पर Rab d capsule के बारे में बात करते हैं, लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिलाऊं, अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। साथ ही जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए हम Rab d capsule के बारे में बात करते हैं। Rab d capsule S R एक कॉम्बिनेशन दवा है और इसका इस्तेमाल अपच के लक्षणों जैसे हार्ट बर्न, पेट में दर्द या जलन जैसे लक्षणों में राहत देकर gastroesophageal reflux disease, acid reflux और peptic ulcer disease का इलाज करने के लिए इसका सेवन किया जाता है। यह एसिड को बेअसर करता है और पेट की परेशानी को कम करने के लिए गैस को आसानी से पास होने में मदद करता है। इस दवा को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधि के अनुसार बिना भोजन के लिया जाता है। इसकी डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करती है। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक इस दवा का सेवन जारी रखना चाहिए। अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो लक्षण वापस आ सकते हैं और स्थिति और भी ख़राब हो सकती है। और हमेशा इस बात का ध्यान रखें, अगर किसी किडनी या लीवर या हार्ट से की बीमारी है या फिर कोई गर्भवती है या स्तनपान कराने वाली महिलाएं हैं तो किसी भी दवा का सेवन शुरू करने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लेनी चाहिए। डॉक्टर की सलाह से Rab d capsule पूरी तरह से सुरक्षित है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। Rab d capsule SR आपके पेट में बनने वाले एसिड की मात्रा को कम करता है और छाती में जलन और Acid reflux से संबंधित दर्द से राहत देता है। और इसके प्रभावी होने के लिए आपको इसे ठीक वैसे ही लेना चाहिए जैसे आपको डॉक्टर द्वारा बताया गया हो। इसके साथ ही लाइफस्टाइल में कुछ आसान बदलाव भी अच्छे होते हैं, जैसे कि उन भोजन के बारे में सोचना चाहिए जिनसे आपको हार्ट बर्न होता है या उनसे बचने की कोशिश करें और थोड़ी-थोड़ी देर में कम कम मात्रा में भोजन खाएं। अगर आप ओवरवेट हैं तो वज़न घटाने की कोशिश करें और आराम के तरीके खोजने की कोशिश करें। साथ ही बिस्तर पर जाने के तीन से चार घंटे के भीतर भोजन न करें। और यदि हम peptic अल्सर की बात करें तो peptic ulcer disease एक ऐसी स्थिति है जिसमें पेट या गट यानी आंत की आंतरिक दीवार में दर्दनाक घाव या अल्सर विकसित होते हैं। तो Rab d capsule SR आपके पेट में बनने वाले एसिड की मात्रा को कम करता है, जिससे अल्सर में आगे कोई क्षति नहीं होती है और यह प्राकृतिक रूप से ठीक हो जाता है।
और यदि अल्सर है तो अल्सर के कारण क्या हुआ है, उसके आधार पर आपको इस दवा के साथ अन्य दवाएँ दी जा सकती हैं। वैसे तो इस दवा के साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं और नियमित रूप से दवा का सेवन करते करने से साइड इफ़ेक्ट अपने आप ही समाप्त हो जाते हैं, लेकिन अगर साइड इफ़ेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ते हैं तो डॉक्टर से परामर्श ज़रूर करें। जैसे कभी-कभी डायरिया, पेट में दर्द, मुंह में सूखापन, सिर दर्द, चक्कर आना, पेट फूलना, कमजोरी और फ्लू जैसे लक्षण रहते हैं और हमेशा बने रहते हैं तो आप इस दवा को बंद करके डॉक्टर की सलाह ज़रूर करें। और आपको इस दवा को किस प्रकार लेना है, इसके लिए हमेशा इसकी खुराक और अवधि के लिए डॉक्टर से सलाह ज़रूर करें। इस कैप्सूल को हमेशा खाली पेट ही लेना चाहिए। अगर हम बात करें कि Rab d capsule किस प्रकार काम करता है तो Rab d capsule SR दो दवाओं का एक मिश्रण है। पहला है डोमपेरिडोन और दूसरा रोबेप्राजोल। डोमपेरिडोन एक प्रोकाइनेटिक है जो पेट और आंतों की गतिविधियों को बढ़ाने के लिए पाचन तंत्र के ऊपरी हिस्से पर काम करता है, जिससे भोजन बहुत आसानी से पेट से आगे की प्रक्रिया के लिए चला जाता है। और रेप्रोजोल एक प्रोटोन पंप है जो पेट में एसिड की मात्रा को कम करता है और एसिड से संबंधित अपच और हार्टबर्न से राहत मिलती है। इस दवा को विशेष रूप से सुबह के समय खाने के एक घंटे पहले ले लेना चाहिए। और चौदह दिनों तक लेने के बाद अगर आपको बेहतर महसूस नहीं हो रहा है, क्योंकि आप किसी और समस्या से पीड़ित हो सकते हैं, तो ध्यान देने की ज़रूरत है। साथ ही इस बात का भी ध्यान रखें कि लंबे समय तक इसका इस्तेमाल करने से हड्डियों के कमज़ोर होने और मैग्नीशियम जैसी खनिज की कमी का कारण बन सकता है। और डॉक्टर ने जितने कैल्शियम और मैग्नीशियम या उसके सप्लीमेंट्स लेने की सलाह दी है, उसका पर्याप्त मात्रा में सेवन ज़रूर करें।